एक बार ब्रह्मा ने देवता तता सुरों की एक सवा बुलाई सभी देवता तता दाना ब्रह्मा के दरबार में उपस्थित हुए ब्रह्मा ने वैसे तोनों ही समूदायों की बड़ी आव भगत की लेकिन देवताओं के पृति उनके मन में अधिक सर्दा तता सम्मान था दानवों के राजा ने कहा ब्रह्मा जी देखिए आप देवताओं को अधिक मात्व दे रहे हैं उनके प्रति आपके हिर्दे में अधिक सम्मान है अगर ऐसा है तो फिर हमें यहां क्यों बुलाया ब्रह्मा ने बहुत समझाया बुझाया किन तो दानवों को क्रोध कम नहीं हुआ अब तो ब्रह्मा ने संकल्प किया कि दानवों को इस बात का बोध कराना ही होगा कि वे देवताओं के बराबरी नहीं कर सकते ब्रह्मा ने असूरों के राजा से कहा मुझे प्रसंता होगी यदि आप देवताओं के समान बन जाएं उनसे पीछे ना रहें हम तो पहले से ही उनसे बहुत आगे हैं असूरों के राजा ने अकड़ कर कहा पुरा ना मानो तो मैं आपकी परिक्षा ले लूँ ब्रह्मा ने पूछा ठीक है हो जाए परिक्षा दानव के राजा ने कहा रात के भोजन में ब्रह्मा ने देवताओं दानवों सबके हाथ पर उंगलियों तक जंडे बंदवा दिये जिससे दोनों हाथ मोड ना सके सबसे पहले ब्रह्मा ने असूर के आगे लड़ूं के बड़े बड़े थाल परोसे और कहा कि जो अधिक लड़ू खाएगा वही स्रेष्ट होगा दानवों ने लड़ू उठाए तो लिये किन तो हाथ में जंडे बंदे होने के कारण वे लड़ूं को अपने मूँ तक नहीं ले जा सके यह एक विकट समस्चा उत्पन हो गई थी बहुत प्रियतन करने के पशाद भी कोई भी दानव लड़ू खाने में सफल नहीं हो सका सबहा उठ गब देवताओं की बारी आई उनके हाथ पर भी उसी परकार जंडे बांदे गए उनके हाथ भी मुड नहीं सकते थे पंक्तियों में बेठे सभी देवताओं के सम्मुक लट्टू परोसे गए देवताओं ने दो दो जोड़ी बना एक देवता दूसरे देवता को खिला रहा था तबी दानव यह तमासा देख रहे हैं मानना पड़ा की वास्तम में देवताओं नवों से सुरेष्ट हैं राजा को मंत्री की कहानी बहुत पसंद आई वह मान गया की वास्तम में एकता दूसरे कुछ भी कार्ये किये जा सकता है